Hi everyone, welcome back to my channel. और आज मैं लेकर के आई हूँ एक बहुत ही प्यारी सी और इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए, क्योंकि आप डे बाय डे ग्रो कर रहे हैं, क्योंकि all pregnant ladies who are watching this video, उनके लिए ये वीडियो बहुत बढ़िया रहने वाला है। इसलिए कि जैसे जैसे आप ग्रो कर रहे हैं आपका बम्प भी ग्रो कर रहा है। और मुझे पता है कि हम लोग परेशान हो जाते हैं एक ही स्टाइल स्टेटमेंट से, जो कि है अपने हस्बैंड की टी शर्ट या फिर घर के पजामास। तो जैसे आप बाहर जाने के लिए सोचते हैं, आपके पास ऑप्शंस बहुत कम रह जाते हैं और आप सोचते हैं कि क्या स्टाइल करें, क्या पहने जिससे हम सुंदर भी लगे और हमें दिखाना भी है कि we are mom to be. तो मैं लेकर के आई हूँ ये बहुत प्यारा Meesho Haul, और चूंकि इसका नाम है Meesho Haul तो आप समझ ही गए होंगे कि ये Budget-Friendly है। तो जितनी भी ड्रेसेस अभी मैं आपके सामने रखने वाली हूँ वो सारी ड्रेसेस है अंडर 500। किसी किसी का रेट तो 312 भी है। आप सोच सकते हैं कि आज के समय में हमें बढ़िया बढ़िया ड्रेसेस सिर्फ 312 या 400 रुपये में मिल जाने वाली हैं। मिली हैं मुझे, इसलिए मैं आपको दिखाने वाली हूँ एक एक करके। प्लस मैं सभी के लिंक भी अटैच कर दूंगी सो that कि आपको ईजिली वो Meesho पर मिल भी जाए। तो बिना देरी किए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो मैं ड्रेस आपको दिखाने वाली हूँ वो पर्सनली मुझे बहुत अच्छी लगी है, और ये है वो प्यारी सी वाइट ड्रेस जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी है। इसलिए अच्छी लगी है क्योंकि ये जयपुरी प्रिंट मुझे भा गया है भाई, मुझे बहुत अच्छा लगा है। और इसलिए भी मुझे ये ड्रेस अच्छी लगी है क्योंकि <laughs> इसकी लेंथ बहुत अच्छी है, इसका फ्लेयर बहुत अच्छा है, प्लस जो इसकी स्लीव्स हैं वो फुल स्लीव्स हैं, पफी स्लीव्स हैं। इसको थोड़ा सा बढ़िया बनाने की कोशिश की गई है आगे इलास्टिक दे करके, ताकि थोड़ा सा आपको पफी स्लीव्स लगे तो आप बहुत अच्छा फील करें। और ये एक कॉलर दे करके इसको बहुत फाइन लुक दिया गया है सो that कि आप इसको पहन करके बहुत ही अपने आप को सुंदर फील करें। मुझे तो बहुत अच्छी लग रही थी ये ड्रेस। और प्लस प्रॉब्लम ये है गाइस, मेरा चल रहा है नाइनटीन्थ वीक, मेरा जो बम्प है वो डे बाय डे ग्रो कर रहा है, टचवुड, तो इसलिए मैं साइज़ अप करने वाली हूँ। ये मैंने लार्ज साइज़ मंगाया था और मैंने कभी जीवन में सोचा नहीं था, अब मैं एक्सेल मंगाने वाली हूँ। मैं इसे रिटर्न नहीं करने वाली हूँ, मैं इसे एक्सेल में मंगाने वाली हूँ। प्लस अगर इसके फैब्रिक की बात करें जो कि श्रिंक नहीं होने वाला है। बाकी मैं एक बार वॉश करके आपको ज़रूर बताऊंगी कि ये श्रिंक हुआ है या नहीं हुआ है। आउट ऑफ टेन मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको कैसी लगी। तो जो दूसरी ड्रेस है उससे मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी। मुझे फ़ोटोज़ में देख करके लग रहा था कि वो क्या होगा, लेकिन आया क्या, मैं बहुत डिसअपॉइंट हुई, मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है। और ये है वो ये ड्रेस, इसका सब कुछ बढ़िया है, कॉलर है, आपको बेल्ट दी गई है कमर पर, स्लीव्स भी पूरी हैं, पफी स्लीव्स है, सब कुछ बढ़िया है। बस जो बढ़िया नहीं है वो ये कि मुझे फ़ोटोज़ में, वीडियोज़ में देख करके लग रहा था कि हाफ डेनिम होगा और हाफ जो है वो कोई भी फैब्रिक चलेगा, लेकिन मुझे हाफ डेनिम लुक चाहिए था ताकि ये जो ड्रेस है वो और ज़्यादा रिच लगे और ज़्यादा बढ़िया लगे, बट ऐसा नहीं हुआ। तो मैं इसको डेफिनेटली रिटर्न करने वाली हूँ और मुझे उतनी ज़्यादा ख़ास नहीं लगी। लेकिन अगर आपको ये वीडियो में अच्छी लग रही है मुझ पर पहने हुए तो ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। प्लस मैं इसे रखूँ या ना रखूँ ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। गाइज अगली जो ड्रेस है वो ओनली 372 की है और आ, मुझे अच्छी लगी तो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये बहुत सुंदर फ्लावरी सा प्रिंट आप देख सकते हैं, क्योंकि अभी क्योंकि गर्मियाँ ही चल रही हैं तो ऐसा प्रिंट अगर आप दिन में कहीं पहन करके जाएंगे, कोई छोटा सा फंक्शन है, कोई फैमिली गैदरिंग है, आप वहाँ पर पहन करके जाएंगे तो आप डेफिनेटली बहुत सुंदर लगने वाले हैं। प्लस इसका फैब्रिक भी बहुत अच्छा दिया गया है। इसका फैब्रिक जो है वो जॉर्जेट का है, तो ठीक है, ये श्रिंक नहीं होने वाला वॉश करने के बाद। प्लस आपको ये और ज़्यादा अच्छा दिखाने वाला है। इसमें इसकी क्वालिटी को एनहांस करने के लिए, इसको और ज़्यादा सुंदर दिखाने के लिए इन्होंने एक बेल्ट को ऐड किया है, जो कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। तो ये इस बेल्ट लगने के बाद इस ड्रेस को और ज़्यादा प्यारा बना रहा है। मुझे ये ड्रेस अच्छी लगी तो मैं इसको रखने वाली हूँ, मैं इसको वापस नहीं करने वाली। और गाइज़ मैं जो अगली ड्रेस दिखाने वाली हूँ उसके पीछे एक राज है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो मैं पहले आपको ड्रेस दिखा देती हूँ। ये बहुत ही प्यारी सी ड्रेस है, फुल स्लीव्स वाली, पोल्का डॉट वाली ड्रेस जो है वो बहुत प्यारी है, जो कि मेरे हस्बैंड को, मेरी मम्मी को बहुत प्यारी लगी क्योंकि उन्हें ये प्रिंट बहुत पसंद है, पोल्का डॉट उन्हें बहुत पसंद है। तो मैंने एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन पोल्का डॉट ड्रेस ऑर्डर कर ली है। अब तीनों में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, वो मुझे आप बताइएगा देख करके। लेकिन इसमें जो है वो फुल स्लीव्स दे रखी हैं, इसकी लेंथ भी ठीक ठाक है। तो अभी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, मैं इसको रखूँ या वापस करूँ, आप मुझे बताइएगा ज़रूर। प्लस इसमें जो सबसे अच्छी बात यह है, जितनी भी ड्रेसेस मैंने अभी आपको दिखाई हैं वो लार्ज साइज़ में हैं, तो मैं उनको साइज़ अप करने का सोच रही हूँ इसलिए क्योंकि अगले महीने मैं उसको नहीं पहन सकती उन ड्रेसेस को, मुझे डेफिनेटली साइज़ अप करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर मैं इस ड्रेस की बात करूँ तो इसको मैं अगले महीने भी पहन सकती हूँ, इसलिए क्योंकि जिसका अपर पार्ट है उसमें इलास्टिक दिया गया है और ये इलास्टिक बहुत ही ज़्यादा खिंच जाता है तो आपको इतना ज़्यादा टाइट नहीं फील होता। लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको इलास्टिक से सफोकेटेड फील होता है तो गाइज़ आप इसे ड्रॉप कर सकते हैं। लेकिन पर्सनली मुझे इलास्टिक में इतना सफोकेटेड फील नहीं हो रहा है। अभी भी मैंने जो ड्रेस पहनी हुई है उसमें और इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस स्लीव्स का डिफरेंस है। ये हाफ स्लीव्स है और ये फुल स्लीव्स है। आपको कैसी लगी ये ड्रेस मुझे ज़रूर बताइएगा। सो गाइज़ जो नेक्स्ट ड्रेस मैं आपको दिखाने वाली हूँ, मैंने उसके बारे में सोचा भी नहीं था कि वो इतनी सुंदर आ जाएगी। मैं ठीक है, मैं स्क्रॉल कर रही थी और सोच रही थी कि हम कौन-कौन सी ड्रेसेस पहन सकते हैं अपनी pregnancy में जिसमें हमारा बम्प भी उतना ज़्यादा ना दिखे और अगर दिखे भी तो क्यूट दिखे। तो मैं वैसे ड्रेसेस ढूंढ रही थी, उसमें से मुझे एक ड्रेस दिखी जो कि मुझे नहीं पता था कि इतनी सुंदर आने वाली है, लेकिन वो ये ड्रेस है गाइज, बहुत ही ज़्यादा सुंदर। अगेन मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे इसलिए ज़्यादा सुंदर लगे क्योंकि जो सबसे अच्छी ड्रेस मुझे लगी थी उसका भी थोड़ा जयपुरी प्रिंट था और इसका तो प्रॉपर जयपुरी प्रिंट है, तो इसलिए मैं इसको डेफिनेटली रखने वाली हूँ। मुझे बहुत अच्छी लगी है। इसकी डिटेलिंग के बारे में बात कर रही हूँ तो सबसे पहले जितनी भी ड्रेसेस मैंने आपको दिखाई है उसमें ज़्यादातर आपको उसकी डिटेलिंग के लिए कॉलर दिया है, लेकिन इसमें बैंड दिया है। आ, किसी किसी को कॉलर में भी अच्छा नहीं लगता, कंफर्ट फील नहीं होता, आ, किसी को रैशेज़ हो जाते हैं, ईचिंग हो जाती है, गर्मियाँ चल रही हैं तो आपको आ, पसीना आता है तो आपको कहीं ना कहीं ईचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप कॉलर वाले ड्रेसेस अवॉइड कर सकते हैं, आप इनको रख सकते हैं। इसमें आपको कॉलर नहीं मिल रहा, आपको इसमें बैंड मिल रहा है। प्लस आपको सामने मिल रहे हैं बटन्स, जो कि बहुत अच्छी बात है इसकी, इसलिए कि मैं इसको पोस्ट डिलीवरी भी यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि इसमें बाद में बटन ओपन करके आपको बेबी को फीड कराने में भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो डेफिनेटली ये मेरे को बाद में भी काम आने वाली है। और तो इस ड्रेस की डिटेलिंग की बात करते करते मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि इसकी जो स्लीव्स है वो बहुत ज़्यादा प्यारी हैं। इसकी जो क्वार्टर स्लीव्स हैं वो बिल्कुल प्लेन है, देन उसके बाद एक छोटा सा फ्लेयर इसमें ऐड करने की कोशिश की गई है। प्लस ये जो आगे पॉम पॉम लगाए गए हैं इससे ड्रेस और ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। बैन वाला गला है और इसी के साथ साथ इसके फ्रंट में बटन्स दिए गए हैं, जो कि मैं इस ड्रेस को पोस्ट डिलीवरी यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि बटन अप करके आप अपने बेबी को ईजीली फीड भी करा सकते हैं। प्लस आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इस ड्रेस को कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें आप देखेंगे कि यहाँ का प्रिंट अलग है, फिर देन उसके बाद यहाँ का प्रिंट थोड़ा सा अलग है, फिर उसके बाद वही प्रिंट जो है वो रिपीट किया गया है। इसका जो फ्लेयर है वो भी काफ़ी बड़ा है और इसके फ्लेयर में अगर आप ये डिटेलिंग देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर भी ये पॉम पॉम लेस ऐड की गई हैं, जिससे काफ़ी ज़्यादा ये सुंदर लग रही है। प्लस ये प्योर कॉटन है। मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर मैं इसको वॉश करूँगी तो ये थोड़ा सा श्रिंक ज़रूर होगा, तो इसलिए मैं इसको पहले से ही साइज़ अप करके देन उसके बाद वॉश करूँगी। तो अगर थोड़ा बहुत श्रिंक होता भी है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। पर्सनली ये ड्रेस मुझे बहुत अच्छी लगी है और इसे डेफिनेटली मैं रखने वाली हूँ। और अगेन एक पोल्का डॉट ड्रेस फिर से। <laughs> तो ये बहुत प्यारी सी ड्रेस आप देख पा रहे होंगे। हालांकि मैं ये तीनों ड्रेसेस अपने पास नहीं रखने वाली हूँ क्योंकि मुझे इसकी लेंथ जो है वो थोड़ी सी आ, मतलब कम लगी है। आपको शायद Comfortable फील हो सकता है, पर जब मैं अपनी बात करती हूँ तो अगर मैं किसी फैमिली गैदरिंग में जा रही हूँ या फिर मैं अपनी फैमिली के साथ जा रही हूँ तो शायद मेरे को थोड़ा Comfortable फील ना हो। हाँ, लेकिन मैं अगर अपने हस्बैंड के साथ इसको पहन करके कहीं जा रही हूँ तो डेफिनेटली मुझे Comfortable भी फील होगा, मुझे अच्छा भी लगेगा। और ये जो ड्रेस मैंने इस वक्त पहना हुआ है और ये जो ड्रेस है इसमें कोई अंतर नहीं है भाई साहब, दोनों में कलर का डिफरेंस है। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि मैं ये वाली रखूँ या ये वाली रखूँ। और अब बारी है लास्ट ड्रेस की। तो लास्ट ड्रेस जो है वो मुझे बहुत अच्छी लगी, लेकिन मेरे हस्बैंड को अच्छी नहीं लगी। तो एक कन्फ्यूजन सी हो गई है कि ड्रेस को रखे या ना रखे। आ, तो वो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि इस ड्रेस को मैं रखूँ या टाटा बाय बाय कर दूँ। वो ये ड्रेस है, तो आप देख सकते हैं। इसका फैब्रिक मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं अपने हस्बैंड को कैसे बताऊं कि मुझे ड्रेस क्यों अच्छी लगी है, इसलिए इसका फैब्रिक इतना सॉफ्ट है, इतना प्यारा है और मुझे पहन करके काफ़ी Comfortable फील हो रहा था। डेफिनेटली uh, अगर मैं इसको पहन करके बाहर नहीं जा सकती तो इसे मैं घर में तो पहन सकती हूँ और मैं घर में इसे पहनने भी वाली हूँ, मैं इसे रिटर्न नहीं करने वाली, मुझे इतनी अच्छी लगी है। इसकी जो स्लीव्स हैं, हालांकि मुझे कभी भी हाफ स्लीव्स पसंद नहीं आई हैं, लेकिन इसकी हाफ स्लीव्स मुझे पहली बार बहुत अच्छी लग रही थी। प्लस इस ड्रेस में कोई तामझाम नहीं है, इसमें कोई बेल्ट आपको नहीं लगानी, बस आपको इजी सी एक मैक्सी की तरह से पहन लेना है, दैट्स इट. और इसमें कोई कॉलर नहीं है, कोई बैंड नहीं है, राउंड नेक का ये ड्रेस है और जो इसका प्रिंट है वो बहुत प्यारा है, बहुत निखर कर के आ रहा है, खुला खुला प्रिंट है तो आपको साफ दिखाई दे रहा होगा। ये बहुत प्यारा फूल पत्ती सी इन्होंने बनाई हुई है। प्लस ये कलर मुझे बहुत अच्छा लगा, ऑफ वाइट कलर मुझे हमेशा से ही अच्छा लगता है और हमेशा से ही आपको खिला खिला दिखाता है, तो इसलिए ड्रेस मैं डेफिनेटली रखने वाली हूँ। और जो इसकी लेंथ है वो भी बहुत अच्छी है और इसके साथ साथ जो इसका फ्लेयर है वो भी काफ़ी ज़्यादा आप देख पा रहे होंगे। डेफिनेटली मैं इसको रखने वाली हूँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इसे मुझे रखना है या इसे मुझे बाय बाय कर देना है। और अब समय आ गया है अपने वीडियो को एंड करने का, आपको बाय बाय कहने का। लेकिन ईजिली मैं आपको बाय बाय नहीं कहूँगी, आपके काम की बात मैं ज़रूर करने वाली हूँ। मैं कोशिश करूँगी कि अपने हर एक वीडियो के एंड में आपको एक टिप ज़रूर दूँ। तो आज की अगर मैं बात करूँ वो ये कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, जैसे जैसे बेबी ग्रो करता है, जैसे जैसे आपका बम्प ग्रो करता है, आपका बेबी स्पेस लेता है, तो आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम ज़रूर आती है। तो इसमें मैं आपको दादी नानी का नुस्खा ज़रूर बताने वाली हूँ। वो ये कि आप जब रात को बेड पर सोने के लिए जाएं तो उससे पहले एक गिलास गरम-गरम दूध जिसमें दो चम्मच घी डाल करके आपको पीना है। जो पी सकता है उसके लिए तो भाई वाह भाई वाह, और जो नहीं पी सकता वो नाक बंद करके पिए। तो वो आपको बहुत हेल्प करने वाला है डेफिनेटली, और आपको अगले दिन बहुत अच्छा फील होगा, फ्रेश फील होगा। प्लस जब आप वो मिल्क पी रहे हैं तो आप वो पीते ही मत सो जाइएगा। आप बेड टाइम से आधा घंटा पहले या फिर एक घंटा पहले उसे पीजिए और थोड़ी सी वॉक आप ज़रूर कीजिए। डेफिनेटली ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है। और अगर आपने ये वीडियो देख करके इसको अपनाया है और आपको हेल्प मिली है तो ये भी मुझे बताइएगा कि आगे आपको किस चीज़ में हेल्प चाहिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी और प्लस आपको अब नेक्स्ट हॉल कौन सा देखना है वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और सबसे ज़्यादा प्यारी ड्रेस आपको कौन सी लगी है ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। प्लस सभी ड्रेसेस के लिंक मैं नीचे देने वाली हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जा कर के चेक कीजिएगा, आपको Meesho पर ईजिली अवेलेबल हो जाएगी ये ड्रेसेस। और आपको बहुत सारा प्यार, love you all guys, please take care, bye bye.